नमास्कार दोस्तों वेलकाम टू मैं चैनल इवेस ईलेक्टर्विक और धुट्रिकल दोस्तों जब आप इंडास्ट्रिय में काम करते हैं तो अलग-अलग पारकार के हेंड ग्लोब्स जैसेजाते आए लग अलग काम करने के लिए तो केमिकल ग्लोब्स , अगर cutting वाले एरिया में काम करते हैं तो cut resistance, hand gloves अगर heating वाले एरिया में काम करते हैं तो heat resistance, hand gloves और normal work करने के लिए curtain gloves का यूज किया जाता है तो उसी को details से हम लोग सीखेंगे नर्मल वर्क करने के लिए जैसे डॉटे गुलोप्स, नाइटेट हैंड गोव्स अफस्टर हीट रिस्टेंस और लिन्ठी हैंड गोव्स यूज किया जाता है नर्मल वर्क करने के लिए अगर आप grinding welding cutting करते हैं तो उसके लिए gray leather, hand gloves, red leather, chrome leather gloves, Canadian और chrome leather gloves का यूज़ किया जाता है अगर hitting area में काम करते हैं तो उसके लिए split leather, almanaged gloves, palm kevlar, full kevlar, knitted gloves, kevlar यूज़ किया जाता है अगर ऐसे area में काम करते हैं जहाँ ज्यादा sharp edge वाले pinion है या sharp edge वाले machinery हैं तो वहाँ पे gray nitrile cut hand gloves, latex cutter stands, cut 3-5, double coated cut 5 और upn4 double coated hand glove यूज़ किया जाता है chemical के लिए full dipped nitrile, nitrile open cuff ये सभी hand glove यूज़ किया जाते है